Hello friends, बहुत बहुत स्वागत है आपका super fast study and experiment पर। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं pressure safety valve और pressure relief valve के बारे में। जी हाँ, बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन होता है कि आखिर pressure safety valve और pressure relief valve दोनों एक ही चीज़ हैं, लेकिन दोस्तों दोनों अलग-अलग हैं, दोनों में काफ़ी सारे डिफरेंसेस हैं। बहुत बार ये क्वेश्चन इंटरव्यूज़ में पूछा जाता है कि आखिर pressure safety valve और pressure relief valve में क्या डिफरेंस होता है, तो इसी बारे में हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए, अगर हम रिलीफ वॉल्व की बात करते हैं तो रिलीफ वॉल्व को डिज़ाइन किया जाता है सिस्टम के फेलियर को फेल होने से बचाने के लिए सिस्टम को, है ना, और प्रोटेक्ट करने के लिए इक्विपमेंट को ओवर प्रेशराइज्ड कंडीशन से, यानी कि ये सिस्टम को ओवर प्रेशराइज्ड कंडीशन से और डैमेज होने से बचाता है, सिस्टम फेलियर होने से बचाता है। जबकि अगर हम safety valve की बात करें तो safety valve जो है हमारा वो प्रेशर वॉल्व्स होता है, जिसे डिज़ाइन किया जाता है प्रोटेक्ट करने के लिए पीपल, प्रॉपर्टी और प्रोसेस को। तो चलिए समझते हैं इनके पीछे का जो डिफरेंस है उसे समझते हैं। तो देखिए, safety valve क्या होता है, safety valve में प्रेशर को पहले से सेट किया जाता है और जब सिस्टम में प्रेशर उस लिमिट तक पहुंच जाता है तो ये सडनली पॉपअप होता है और ओपन हो जाता है। सडनली ओपन होकर के प्रेशर को रिलीज़ कर देता है एटमॉस्फेयर में, है ना। ये एटमॉस्फेयर में प्रेशर को रिलीज़ कर देता है और सिस्टम का प्रेशर जो है वो लो कर देता है, जिससे कि वहाँ पर एक्सीडेंट होने के चांस जो है वो बहुत ही कम हो जाते हैं। जबकि अगर हम बात करें pressure relief valve की, तो pressure relief valve क्या होता है, जैसे जैसे सिस्टम में प्रेशर बढ़ते जाएगा ग्रेजुअली ये ओपन होता है, है ना। यानी कि प्रेशर जितना बढ़ेगा उतना ही इसका वॉल्व धीरे धीरे ओपन होगा। अगर ज़्यादा प्रेशर बढ़ेगा तो ज़्यादा ओपन होगा, अगर कम प्रेशर बढ़ेगा तो थोड़ा सा ओपन होगा, और इस तरह से ये उसके प्रेशर को मेंटेन रखता है, उसी सेट पॉइंट पर पे ही सेट रखता है। और ये जो है सीधा एटमॉस्फेयर पे रिलीज़ नहीं करता है, जो भी है, जो भी यहाँ पे फ्लूइड यूज़ हो रहा है उसे ये डायरेक्ट सिस्टम में वापस या तो वापस डाइवर्ट करता है या इसके लिए अलग से कंटेनर रहता है जिसमें ये डाइवर्ट करता है, यानी कि ये एटमॉस्फेयर में रिलीज़ नहीं करता है। ये सबसे पहला और सबसे मेजर डिफरेंस है pressure relief valve और pressure safety valve के बीच में। और दूसरा सबसे बड़ा डिफरेंस जो है वो ये है कि जो आपका pressure safety valve है इसको यूज़ किया जाता है कंप्रेसिबल फ्लूइड्स के केस में, जैसे कि गैस हो गया, स्टीम हो गया, वेपर हो गया, है ना, जिसे कंप्रेस किया जा सकता है। ऐसे फ्लूइड जहाँ पे यूज़ हो रहे हैं वहाँ पर आपका pressure safety valves को यूज़ किया जाता है। जबकि अगर हम बात करें pressure relief valve को, तो इसको यूज़ किया जाता है नॉन कंप्रेसिबल फ्लूइड्स जहाँ पर होते हैं, फॉर एग्जांपल वाटर, ऑयल, ये सब इनकम्प्रेसिबल फ्लूइड हैं।
तो ये थे मेन डिफरेंस। एक बार फिर से आपको बता देता हूँ, pressure safety valve जो है वो सडनली ओपन होता है, है ना, इट ओपन सडनली। जैसे ही प्रेशर सेट प्रेशर से ज़्यादा होगा, है ना, उस सेट प्रेशर तक पहुंचेगा तो ये तुरंत ओपन हो जाएगा, फुल ओपन हो जाएगा, जब तक सिस्टम का प्रेशर जो है वो लो नहीं हो जाता है, डिक्रीज नहीं हो जाता है। लेकिन PRV में क्या होता है, ये ग्रेजुअली प्रेशर ओपन होता है, जैसे जैसे इसमें प्रेशर बिल्डअप होता जाएगा वैसे वैसे ग्रेजुअली ये ओपन होता जाएगा और सिस्टम के प्रेशर को मेंटेन करता जाएगा, है ना। तो फ्रेंड्स ये वीडियो थी हमारी pressure relief valve और pressure safety valve के ऊपर, दोनों के बीच में क्या डिफरेंस होता है, ये क्वेश्चन बहुत बार इंटरव्यूज़ में पूछा जाता है। तो फ्रेंड्स उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आई होगी। अगर एक परसेंट भी ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगी हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। फिर से मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा।